नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे चैनल पर अभी तक की सारी बड़ी और जरूरी खबर हम आपके लिए लेकर आएं तो चलेंगे एक एक बड़ी खबर की और लेकिन उससे पहले अगर आप मानते हैं कि हमारे भारतिय स्थैनिकों में होसले की कमी नहीं है और बता दे दोस्तों की कराची स्टॉक एक्सचेंज हमले में बलूच लिबरेशन आर्मी ने लिए हमले की जिम्मेदारी जिहां दोस्तों अब तक की बड़ी खबर आ रहे बता दे आपको कराची इस्थित पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमले की जिम्मेदारी बलूच पार्किंग पार्किंग एरियां में फारिंग करते हुए और उन्हें में गेट पर ग्रेनेड हमला किया इस दोरान सुरक्षा बलोने संघर्स में दो आतंकी मारे गए कुछ देर बाद बकी बचे दोनों आतंकियों को भी कराची पुलिस और पाकिस्तान रेंजर्स ने मार गिराया जियां दोस्तों आतंकियों की फाइरिंग के दोरान 6 लोगों के मारे जाने की खबर है इसमें चार गाड़ और एक पुलिस कर्मी भी शामिल है आपको बता दे दोस्तों सिंद प्रांत की राजदानी कराची में आतंकी हमला होना एक बड़ी खबर है क्योंकि इससे पाकिस्तान की आर्थिक राजदानी भी कहा जाता है आपको बता दे हाली के दिनों में बालुचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने पाकिस्तान में कई आतंकी हमलों को अंजाम दिया है ये आतंकी संगठन बलुचिस्तान की पाकिस्तान से आजादी के लिए लड़ाई लड़ रहा है ये आतंकी संकटन 2000 में उस वक्त सुर्कियों में आया था जब इसने पाकिस्तान में सिलसिले वार धमाके किये थे ऐसे में दोस्तों बालुचिस्तान की मांग को अगर आप सही मानते हैं दोस्तों और मानते हैं कि बालुचिस्तान को पाकिस्तान से अलग होना ही चाहिए तो अपनी राई जरूर दीज़ेगा कमेंट सेक्शन में दोस्तों लिख करके चलते कर बड़ी खबर की और जहाँ आपको बता दें फ्रांस जल्द भारत को राफेल विमानों की डिलिवरी करने जा रहा है भारतिय वायू सेना के विशेश निवेदन के बाद फ्रांस इन विमानों को समय से पहले भारत बेजेगा इस मामले से जानकार लोगों ने सोंबार को ये जानकारी दी नाम ना प्रकाशित करने की शर्ट पर एक शक्स ने बताया अंबाला एर बेट्स पर 27 जुराई को 6 राफेल लड़ाको विमानों की पहली खेप आएगी पहले 4 विमानों को पहली खेप में आना था जब इसको लेकर भारतिय वायू सेना के प्रवक्ता से जानकारी मांगी गई तो उन्होंने कोई भी जवाब देने से इंकार कर दिया आपको बताते भारत ने सितंबर 2016 में फ्रांस के साथ 36 राफेल लड़ाको विमानों की डील की थी ये डील तकरीबन 69,000 करोड रुपे की थी इन विमानों के जरिये भारत की वायू सेना को और ताकत मिलेगी जियां दोस्तो ऐसे में आपकी क्या राई है जरूर बताएगा और आपको क्या लगता है दोस्तो की भारत जब चाहे चाहेना के छक्के छोड़ा सकता है और अगर आपको मोदी जी पर पुरा विस्वास है दोस्तो तो कमेंट सेक्चन में दो बाते जरूर लिख दीजेगा हमारे भारतीय सेना के लिए चलते का और बड़ी खबर के और जहाँ आपको बतादे चीन के साथ तनाव के बीच भारत जापान की नो सेनाओं ने हिंद महासाकर में किया युध्या भ्यास जीया दोस्तो चीन के साथ तनाव के बीच भारत और जापान की नो सेनाओं ने हिंद महासाकर में युध्या भ्यास शनीवार को किया दोनों देशों की नौसेनिकों की तरब से इस बात की गोशना रविवार को की गई जापानी समुंदरी सेल्फ डिफेंस फोर्स ने इस युद्ध्या भ्यास को आपसी समझ को बढ़ावा देने वाला करार दिया है जिसमें दोनों ही देशों से दो दो युद्ध पोतों ने हिस्सा लिया था वैसे तो भारत और जापान के बीच नौसेन ने अभ्यास अब रूटीन है लेकिन जिस समय ये किया गया उसे लगदाक में भारत और चीन के बीच तनाव से जोड़ कर देखा जा रहा है ऐसे में आप किस प्रकार से देखते हैं दोस्तों इसको अपनी राई जरूर दीजेगा कमेंट सेक्शन में चलते को और बड़ी ख़बर की और जहां को बता दें नेपाल में कम्यूनिस पार्टी के भीतर और बाहर अपनी नीतियों और काम काज को लेकर उट रहे सवालों के बीच नेपाल के प्रधान मंतरी ओली ने रविवार को बयान दिया कि नई दिल्ली और काट मांडू में उन्हें सत्ता से बाहर करने के लिए साजिशें रची ज आ रही है ऐसे में दोस्तों आप नेपाल के प्रधान मंतरी ओली को किस प्रकार से जवाब देना चाहेंगे प्रधान मंतरी मोधी के भीहाप पर दोस्तों जरू लिकर बताईएगा चलते कर बड़ी खबर की और जहाब को बता दे पीछे हटने की बात कहकर भी LAC पर निर्म प्रधान मंतरी मोधी जी को किस प्रकार से एक्षन लेना चाहिएगा और जल से जल्द एक्षन लेना चाहिएगा चाहिए कमेंट सेक्षन में भारी मातरा में लिखना मत भूलेगा चलते कर बड़ी खबर की और जांप को बता दे वीके सिंग ने कहा पाना मुश्किल है कि चीनी सेनिकों ने तंबू में क्या रखा हुआ था जिससे आग लगी हाला कि वीके सिंग का दावा अब तक के अनुमान से थोड़ा अलग है अब तक कहा जा रहा था कि चीनी सेनिकों के पीछे ना हटने पर दोनों और इसके सेनिकों के बीच जड़प हुई थी ऐसे में आपकी क्या रहा है दोस्तों चाइना को लेकर और क्या आप भी जनरल वीके सिंग की बातों से सहमत हैं अगर आप सहमत है तो जरू बताएगा कमेंट सेक्चन में लिके देखते कितने लोग सहमत है चलते कर बड़ी ख़बर की और जहां आपको बता दे शिवराज मंत्री मंडल विस्तार में 24 नेता ले सकते हैं मंत्री पद की शपत सिंधिया समर्थकों को भी मिल सकती है जगय जियां दोस्तों मदपर्देश की तीन महिने से अधूनिक अधिक पुरानी शिवराज सिंग चोहान सरकार के मंत्री मंडल का बहु प्रतिक्षित विस्तार कल यानी मंगलवार को होने की पूरी संभावना है मुख्य मंत्री चोहान और प्रदेश भाजपा अध्यक्ष विष्णू तत्शरमा रविवार को भोपाल से दिल्ली रवाना हुए थे और उनकी भारतिये जनता पार्टी के वरिष्ट नेताओं से चर्चा हुई है बैठकों का दौर आज भी चल रहा है और सीम चोहान की शाम को प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी से भी मुलाकात करेंगे देर रात तक सीम चोहान वापस लोट आएंगे और मंगलवार को वो अपने मंत्री मंडल का विस्तार करेंगे ऐसे में दोस्तों आप इनको बधाई देना बिल्कुल मत भूलेगा कमेंट सेक्शन में लिखके चलते का और बड़ी ख़बर की से बीजेपी सांसर प्रग्या सिंख ठाकूर ने कॉंग्रेस के पुरुव अध्यक्त राहूल गांदी का नाम लिए बिना कहा कि एक विदेशी महिला से पैदा हुआ ब्यक्ति राष्ट्रवादी नहीं हो सकता है ठाकूर ने भोपाल में ब्रदेश बीजेपी कारियाले में एक कारिकरम के बाद भारत चीन के बीच तनाव के संदर्व में कॉंग्रेस के आरोपों के बारे में एक सवाल पर पत्रकारों से कहा कि कॉंग्रेस को तो अपने गिरेवान में जाग कर देखना चाहिए उनमें ना तो बोलने की सब्विता है ना ही पार्टी में संसकार है ना ही उनकी पार्टी में देश भक्ती है मैं एक बात कहूंगी कि देश भक्ती आएगी कहां से जब दो देशों की सदस्टा लेकर रहेंगे ऐसे में दोस्तों आपका क्या मानना है क्या बीजेपी सांसरच प्रक्या सिंग ठाकुने सही तरह से घेरा है कॉंग्रेस को आपको क्या लगता है दोस्तों जरूर बताएगा और आप किस प्रकार से कॉंग्रेस को जवाब देना चाहेंगे अपने तरीके में लिखना मत भूल चलते एक और बड़ी खबर की और जहाब को बता दे मायवती बोली देश हित में बीएसपी केंदर के साथ है राजनीतिक लड़ाई का चीन उठा सकता है फाइदा जीहां दोस्तों बता दे भारत और चीन के बीच बॉर्डर पर जारी तनाव को लेकर कॉंग्रेस और बारत्य जनता पार्टी में लगातार वार पलटवार जारी है उत्तर प्रदेश की पुर्व मुख्यमंत्री और बहुजन समाज पार्टी की प्रमुक मायवती ने भी इस अब इस मसले पर दोनों पार्टीों पर निशाना साधा है मायवती ने कहा कि चीन का मसला गंबीर है लेकिन बीजेपी कॉंगलिस राजनिती में लगी हुई है ये बिलकुल ठीक नहीं मायवती ने कहा कि इस राजनितिक लड़ाई का चीन भी फाइदा उठा सकता है और इसका देश की जनता को नुकसान हो रहा है बसपा प्रमुक ने कहा कि देशित के मसले पर बसपा केंदर के साथ है यानी बीजेपी के साथ है चाहे केंदर में बीजेपी की सरकार हुए किसी अन्नी की सरकार हो हम भारत के सरकार के साथ में ऐसे में आपका क्या मानना है दोस्तों क्या मायवती यहाँ पर भी राजनिती कर रही है या फिर सच में समर्थन कर रही है बीजेपी का जरू बताए दिल्ली NCR में भले ही पिछले दिनों ही मांसुने दस्तक दी हो लेकिन लोगों को भीशन गर्मी से अभी भी छुटकारा नहीं मिल सका है रास्ट्रिय रासदानी में रविवार को तापमान 40 डिग्री पार कर गया हाला कि मौफ़न विभाग ने अगले 4-5 दिनों में हलकी बा दोस्तों ऐसे में आप में कितने ऐसे लोग है जो दिल्ली NCR या दिल्ली के आसपास रहने वाले हैं वो हमें कमेंट सेक्शन में जो लिक्कर बताईएगा और आपके यहां का कैसा मौसम है दोस्तों गर्मी है या नहीं जरूर बताईएगा चलते कर बड़ी खबर की और जह दोस्तों आप क्या मानते हैं क्या बिना चुनाव के मुख्यमंत्री नितीश कुमार को फिर से अगले पांस साल के लिए बिहार के मुख्यमंत्री बना देना चाहिए आपके क्या रही है दोस्तों जरूर बताईएगा यह देश का मामला है और बिहार का मामला है बताईएगा जरूर दोस्तों एक और खबर की माने तो बाल बाल बचे इंशीपी सुप्रीमो Jason Яuse मुंबई पूर्य एकसिदेंट हो गया पिंपडी चिंचवर्ड के इलाके में पुलिस की गाडी पलट गई जिसमें एक पुलिस कर्मी जख्मी हो गया हाला की उसे कोई गंभीर चोट नहीं आई है और दोस्तों ये थे अब तक कि सारी बड़ी खबरे आपको हमारी खबरे कैसी लगे अगर जरा भी अच्छी लगी है दोस्तों तो इस वीडियो को अभी अपने भाई बंदों में वास्ता फेस्बूक पर शेयर जरू कर दीजेगा और अभी कर दीजे इस वीडियो को लाइक की चैनल को कर दीजे सबस्क्राइब बेल आइकॉन दबाईए साथ इकमेंट बॉक्स में लिख दीजेगा जैहिन जैवारत तो मिलते हैं आप से अगली बड़ी ख़वर्ड में तब तक कले अपना ख्याल रखियेगा घर में रहिए लॉक्डाउन का पालन करिएगा धन्यवाद और दोस्तों साथ ही आपको बता दे कि आप लोगों ने जॉब के लिए भी कहा था कि जहां भी जॉब को लेकर कोई बात आए तो हम आपको जॉब से जुड़ी ख़वरे जरू बताए इसलिए हम आज से जॉब के लिए भी सब्सक्राइब करना मत भूलेगा अगर आप चाहते हैं उस चैनल का लिंक तो हम आपको जरू बताएंगे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं धन्यवाद